हेलो दोस्तों दोस्तों कैसे हो आप सब। आपका भाई हाजिर है नई अपॉर्चुनिटी के साथ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज की जो अपॉर्चुनिटी आ रखी है वो आ रखी है HCL technology private limited की तरफ से। यहाँ पे बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी निकाली गई है। यहाँ पे मैं आपको पहले बता देता हूँ कि बल्क में हायरिंग होने वाला है, मतलब कि ऐसा नहीं है कि 10-20 वैकेंसी निकाला गया। अप्रॉक्स यहाँ पे अगर मान के चले तो 500 से ज़्यादा यहाँ पे रिक्रूटमेंट निकाला गया है। और ये जो सारी रिक्रूटमेंट आपके लिए रहेगी वो फ्रेशर कैंडिडेट के लिए ही रहने वाली है। जो मेरे फ्रेशर भाई बहन पास आउट होने वाले या हो चुके हैं उनके लिए यहाँ पे रिक्रूटमेंट निकाला गया है। बेसिकली यहाँ पे कौन कौन अप्लाई कर सकता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, कैसे अप्लाई करना है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है, आपका सीटीसी क्या रहेगा, जॉब लोकेशन कहाँ आपको देखने को मिलेगा, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। वीडियो को आपको पूरा देखना है बिना स्किप किए। पहले मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे आपके कौन कौन से रोल आपको देखने को मिलेंगे। देखिए यहाँ पे आपको तीन टाइप के रोल के लिए वैकेंसी को निकाला गया है। पहला रोल आपका रहेगा टेक्निकल, यहाँ पे आपका रोल रहने वाला है, उसके लिए वैकेंसी को निकाला गया। दूसरा आपका डोमेन टाइप रोल आपका देखने को मिलेगा। तीसरा यहाँ पे जो मेरे भाई बहन एमबीए कर चुके हैं उनके लिए यहाँ भी यहाँ पे अपॉर्चुनिटी आ रखा है। ठीक है, तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो मेरे भाई वीडियो को लाइक कर देना। और जब भी आप वीडियो को लाइक करते हो तो हमको मोटिवेशन मिलता है ऐसी बेहतरीन वीडियो बनाने का, और ये वीडियो ऑटोमेटिकली उन लोगों तक पहुंच जाती है जो कि एलिजिबल रहने वाला है। तो यहाँ पे आपका एक लाइक का टारगेट रखा गया है, 500 प्लस आपको लाइक करवा देना है। वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर देना है बिना कंजूसी किए, और कमेंट बॉक्स में आपको अपनी ब्रांच को मेंशन कर देना है। अगर आपने यहाँ पे बी बी टेक किया है, डिप्लोमा किया है तो आप अपने ट्रेड को भी मेंशन कर सकते हैं अगर आपने यहाँ पे I T I किया है तो, ताकि आने वाली जॉब्स अपडेट नेक्स्ट वीडियो आपकी ब्रांच और आपकी ट्रेड से रिलेवेंट आपको यहाँ पे देखने को मिले और इनडायरेक्टली आप सभी लोगों को यहाँ पे फ़ायदा हो। और डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ लिंक्स प्रोवाइड करवा रखे हैं, Telegram चैनल का, व्हाट्सएप ग्रुप का, लिंक्डइन का, इंस्टाग्राम का और फेसबुक ग्रुप का, जाके ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे उन टाइप के जॉब का अपडेट देखने को मिलेगा जो जो मैं यूट्यूब पे अपलोड नहीं कर पाता, उसका अपडेट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आपको यहाँ पे सब्सक्रिप्शन मिल रहा है इन सारे चैनल का, जाके इसको ज़रूर से ज्वाइन कर लेना, फ्री ऑफ कॉस्ट रहने वाला है लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटी वाला आइकन है उसको दबा दे ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का Notification सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। देखा जाए तो प्रोसेस बड़ा ही सिंपल सा रहेगा, जो जो स्टेप्स आपको बता रहा हूँ उन स्टेप्स को आपको फॉलो करना है और आप डायरेक्टली अपने मोबाइल के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कोई लैपटॉप या पीसी नहीं चाहिए, ठीक है, बस आपके पास मोबाइल होना चाहिए और उसमें एक बढ़िया इंटरनेट कनेक्शन यहाँ पे होना चाहिए। वैसे अप्लाई लिंक रहेगा वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वो डायरेक्टली वहाँ पे क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। और Telegram चैनल पे भी प्रोवाइड करा दूंगा, और Telegram चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, और मैंने कमेंट बॉक्स में पिन भी कर रखा है, आप डायरेक्टली उस पर क्लिक करेंगे तो आप Telegram चैनल पर आ जाएंगे, फिर वीडियो के जस्ट नीचे ही आपको लिंक दिख जाएगा Apply वाला, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको Apply लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा, जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख पा रही है ऑफिशियली वेबसाइट के थ्रू ही यहाँ पे Notification को निकाला गया, ठीक है। जैसे आप क्लिक करेंगे मैं आपको डायरेक्टली लिंक दूंगा Apply का, तो आपके सामने ऐसा टैब ओपन हो जाएगा जैसा कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे ओनली फॉर इंडियन कैंडिडेट ही Apply कर सकता है, जो इंडिया में से बिलोंग करता है वही यहाँ पे Apply कर सकता है। इसके चार स्टेप्स रहने वाला Apply का। उससे पहले हम बात करेंगे कि इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, कौन-कौन सी पोजीशन रहेगी, उसके बारे में हम डिटेल से बात करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो जॉब रोल के बारे में यहाँ पे उन्होंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तीन टाइप के जॉब रोल आपको देखने को मिलेंगे। पहला जो जॉब रोल आपका रहेगा वो टेक्निकल जॉब रोल देखने को मिलेगा। जिन्होंने यहाँ पे इंजीनियरिंग कर रखा है, इंजीनियरिंग सेक्टर से सेक्टर से बिलोंग करते हैं, उनके लिए यहाँ पे जॉब रोल देखने को मिलेगा। और जिन्होंने यहाँ पे बीकॉम कर रखा है या फिर एमबीए कर रखा है, उनके लिए यहाँ पे एचआर पोजीशन के लिए एमबीए रोल आपको देखने को मिलेगा। और जो मेरे भाई बहन लाइक जिन्होंने कर रखा है बी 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 एस सी कर रखा है या फिर जिन्होंने बीकॉम कर रखा है, ग्रेजुएट हो रखे हैं, वो यहाँ पे इस पोजीशन के लिए आप Apply कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, बात कर लेते हैं कि IT sector के अंदर ये कंपनी रहने वाली है आपकी और कौन-कौन सी ब्रांचेज एलिजिबल है उसके बारे में। देखिए रिसेंटली जो ग्रेजुएट हो रखे हैं, ठीक है, जिन्होंने बी बी टेक किया है या फिर जिन्होंने एम ई एम टेक कर रखा है कंप्यूटर साइंस के अंदर, IT के अंदर, इलेक्ट्रिकल के अंदर, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में या फिर इलेक्ट्रिकल एंड कम्युनिकेशन के अंदर, मैकेनिकल के अंदर, या फिर जिन्होंने बायोमेडिकल के अंदर, बायोटेक्नोलॉजी के अंदर और भी बहुत सारी ब्रांच, अगर आप नो मोर पे क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे, ठीक है, तो वो यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। बात आती है एमबीए पोजीशन के लिए, जिन्होंने यहाँ पे एमबीए कर रखा है वो यहाँ पे Apply कर सकते हैं। और बात आती है जो मेरे भाई बहन यहाँ पे डोमेन पोजीशन के लिए Apply करना चाहते हैं, जिन्होंने बीकॉम कर रखा है या फिर बीकॉम ऑनर्स में कर रखा है, वो ट्रेनी पोजीशन के लिए यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। देख पा रहे हैं यहाँ पे इन्होंने दे रखा है कि ग्रेजुएट ट्रेनी का आपको यहाँ पे पोजीशन देखने को मिलेगा। यहाँ पे फ्रेशर कैंडिडेट के लिए बड़ी अपॉर्चुनिटी निकाली गई है, कोई एक्सपीरियंस यहाँ पे रिक्वायर्ड नहीं है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं मांगा जाएगा, फ्रेशर कैंडिडेट यहाँ पे Apply कर सकते हैं। यहाँ पे बोल रखा है start a career at HCL technology, only Indian based candidate यहाँ पे Apply कर सकता है, जो इंडिया के हैं कैंडिडेट वो यहाँ पे Apply कर सकते हैं। चार स्टेप आपको देखने को मिलेंगे। स्टेप फर्स्ट में आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको यहाँ पे रजिस्टर करना पड़ेगा आपको योर सेल्फ, ठीक है। उसके बाद आपका वेरीफाई ईमेल होगा, देन फिर आपको एप्लीकेशन को जो फिल करना पड़ेगा ऑनलाइन, ठीक है। देन फिर आपका सबमिट एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगा। तो रजिस्टर कैसे करना है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक फॉर्म दे रखा है, इसको आपको रजिस्टर करना है कैसे। सबसे पहले यहाँ पे ऊपर आ रहा है, यहाँ पे आपका एंटर नेम, आपका जो भी नाम है आपको यहाँ पे डाल देना है। देन फिर आपका आएगा ईमेल एड्रेस, ईमेल एड्रेस आपका जो भी ईमेल एड्रेस है वही ईमेल एड्रेस डालें।
जो आपके सीवी के अंदर मेंशन है, जो आपके रिज्यूम में डाल रखा है आपने, ठीक है, कॉन्टैक्ट के थ्रू, ठीक है, वही आपको यहाँ पे डालना है। यहाँ पे आपको अपने मोबाइल नंबर डाल देने हैं, स्टेट और सिटी आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। देन फिर आता है यहाँ पे इसका कैप्चा कोड। यहाँ पे जो कैप्चा कोड दे रखा है एफ आई थ्री, आपके टाइम कुछ और होगा, वो आपको यहाँ पे फिल करके देन फिर I have read understand data या प्राइवेसी पे क्लिक करके आपको यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप रजिस्टर क्लिक करेंगे तो आपकी जो ईमेल आईडी है वहाँ पे आपको एक ईमेल आएगा, ठीक है, ईमेल आएगा। अगर आपका ईमेल स्पैम फोल्डर में है तो आप वहाँ पे भी चेक कर सकते हैं। आपको उस पर एक लिंक होगा, उस लिंक पे क्लिक करके आपको डायरेक्टली वहाँ पे वेरीफाई कर देना है। जैसे क्लिक करके आपको यहाँ पे ईमेल वेरीफाई हो जाएगा। फाइनली आपको एक फॉर्म ओपन दिखेगा, उस फॉर्म को आपको फाइनली सबमिट कर देना है। जो भी आपका डाटा मांगे, लाइक रिज्यूम हो गया, आपका नेम हो गया, आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन हो गया, कहाँ से बीटेक किया है, जो भी आपसे मांगे वो आपका डाटा आपको फिल कर देना है। फिल करने के बाद फाइनली सबमिट सबमिट का ऑप्शन दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करके फाइनली फॉर्म को आपको कर देना है सबमिट। और अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट है, कुछ भी कहीं पे भी प्रॉब्लम आ रहा है, तो बेझिझक आराम से कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, आपका भाई आपका इंस्टेंट रिप्लाई कर देगा, ठीक है। तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है, एंड कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप कौन सी जॉब सर्च कर रहे हैं, ताकि आने वाली जॉब्स अपडेट आपके जॉब से ही रिलेटेड आपको देखने को मिले। और ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।